हम्म हाँ जी, हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? सब बढ़िया। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हमेशा की तरह बिटकॉइन के बारे में और तीन ऐसे कॉइन्स के बारे में जिनका नाम आपने शायद इन तीन चार महीनों के अंदर कभी ना कभी सुना ही होगा। और सबसे बड़ी बात कि ये फर्स्ट टाइम अपना बुलरन देखने वाले हैं, या फिर यूं कहूं कि हाल्विंग से पहले ही इन्होंने अगर इतना धमाल मचा दिया है तो हाल्विंग के बाद में जब एक्चुअल में वॉल्यूम मार्केट में आना शुरू होगी तो उस समय ये कैसा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं उसका आइडिया तो आपको फिर हो ही जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे। चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करो तो डेफिनेटली आपको चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां पर मैं मार्केट से आने वाली सारी इंपॉर्टेंट एंड इमरजेंसी अपडेट, देखो इन दिनों अभी ज्यादा टाइम नहीं रहेगा है बुल रन का, तो कोई भी अपडेट आ सकती है बड़ी, इसलिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ही लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखो बिटकॉइन की सीधी बात करें तो यहां पर जो वीकली क्लोज हुई है वो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हुई है, जो कि कहीं ना कहीं अच्छी बात है। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि भाई साहब देखो, अगर बिटकॉइन आपको पचास हजार के ऊपर यानी कि इक्यावन हजार के आसपास मिल रहा है तो एक पोजीशन वहां पर बनानी चाहिए, इसके बाद में फिर सेकंड पोजीशन अड़तालीस हजार, तीसरी पोजीशन हमें फिर पैंतालीस हजार के आसपास डीसीए करना चाहिए। यानी कि अगर बिटकॉइन अपनी करंट प्राइस से दस परसेंट भी टूटता है तो भी हमारे पास हमारी ये तीन एंट्रियां होगी और ये जो अल्टीमेट हमारा सपोर्ट जोन है फिर वो बिटकॉइन को और नीचे जाने से रोकेगा। अब ये तो थी हमारी पिछली रणनीति। यहां पर अगर बात करें कुछ प्रिडिक्शंस के बारे में, इस प्रिडिक्शन को देखकर ज्यादा फोमो में मत आना। ये रॉबर्ट कियोसाकी है rich dad and poor dad नाम की आपने कभी ना कभी बुक देखी होगी या फिर कभी ना कभी नाम तो सुने होंगे, ये उसके ऑथर है और ये बिटकॉइन के बारे में काफी लंबे समय से, लगभग तीन चार सालों से तो मैं देखता ही आया हूं, ये ट्वीट करते रहते हैं। अमूमन इनके काफी बार प्रेडिक्शन, अ, गलत चल जाती है, लेकिन इस बार इन्होंने क्या कहा है कि जून दो हज़ार चौबीस के अंदर बिटकॉइन की प्राइस एक लाख डॉलर तक को भी टच कर सकती है। अब मुझे तो ऐसा लगता है कि भैया एक लाख डॉलर जून में होना ये थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। मेरा जो टारगेट है वो हाल्विंग के बाद में लगभग सेवेंटी से सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर का है और बाकी तो देखो समय ही बताएगा कि किसके प्रेडिक्शन में कितना दम है। बाकी आपको क्या लगता है एक बार कमेंट करके बता देना। और दूसरी चीज, काफी रिपोर्ट भी ये बता रही है कि भैया सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर का जो लेवल है वो टूटता हुआ दिख सकता है, वो भी हाल्विंग से पहले, यानी कि जो ऑल टाइम हाई रहा है बिटकॉइन का अब तक का, वो भी टूट जाएगा हाल्विंग से पहले। तो कुल मिला के बात कि बिटकॉइन अभी काफी अच्छा बुलिश दिख रहा है काफी लोगों के अकॉर्डिंग, तो यहां पर जो डीसीए करने वाली बात थी या जो स्ट्रेटेजी है यही आपके लिए सही रहेगी। और बाकी आपको क्या लगता है वो भी बताना, मुझे जो लगता था वो तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब देखो बात करें अगर उन कॉइन्स की जो कि फर्स्ट टाइम अपना बुल रन देखेंगे या फिर फर्स्ट टाइम बिटकॉइन का बुल रन देखेंगे, वो है पहला पिथ नेटवर्क या फिर पिथ। देखो पाइथ नेटवर्क के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है कि ये क्या करता है, किस तरीके से प्रॉब्लम सोल्व कर रहा है। यहां पर इतना मुझे वापस से बखान करने की जरूरत नहीं है। हमारी बाइंग से तो भाई साहब ये लगभग सौ डेढ़ सौ परसेंट तक अप हो गया है, यानी कि हमने तो बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा लिया है। मैंने इसके बारे में ऑलरेडी आपको बताया हुआ है। तो मेन मतलब की बात क्या थी, ये पहला कॉइन है जो कि फर्स्ट टाइम बिटकॉइन का बुल रन भी देखेगा, साथ ही साथ अपना बुल रन भी देखेगा। तो पिथ नेटवर्क के अंदर अगर आपने अभी तक एंट्री नहीं बनाई है, बिटकॉइन के अंदर हल्का फुल्का करेक्शन अगर आपको देखने को मिले तो उस समय अगर आप कुछ बाइंग के बारे में सोचोगे तो पिथ नेटवर्क का भी थोड़ा सा ध्यान रखना। अगला जो कोइन है वो है ए आई यूएसडीटी। लगभग तीन दिनों के अंदर अंदर, मैंने आपको पहले भी बताया था ना, स्क्रीनशॉट वगैरह सब कुछ मैंने टेलीग्राम पर शेयर करी हुई है। लगभग इसने 30-40 परसेंट का प्रॉफिट तो एवं ही पिछले एक हफ्ते के अंदर हमें दे दिया है। लेकिन ये भी एक ऐसा कोइन है जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है इसी साल, और इस समय इसकी भी काफी अच्छी हाइप है। तो भाई साहब इस कोइन का भी ऊपर आप ध्यान रखना। और तीसरा जो कोइन है जो कि रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है, ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, चार पांच महीनों का ही टाइम हुआ है, वो है मानता नेटवर्क। मैंने मैटिक या फिर लेयर टू के बारे में जितनी भी चीजें आपको बताई है उसके अंदर मैंने मानता नेटवर्क के बारे में भी बताया है, तो मानता नेटवर्क के बारे में भी आप थोड़ा रिसर्च कर सकते हो। तो ये जो तीन कोइन थे वो फर्स्ट टाइम बिटकॉइन का बुलरन और अपना बुलरन भी देखेंगे, तो इसके बारे में आप थोड़ा सा रिसर्च करो और फिर बाइंग के बारे में कुछ विचार करो। ओके, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं crypto प्री सेल्स के बारे में। क्या आपको पता है दोस्तों, इथीरियम जो कि इस समय crypto मार्केट का अब तक का सबसे बड़ा अल्ट कॉइन है, वो भी एक समय प्री सेल के अंदर आया था। यानी कि एक्सचेंज की लिस्टिंग से भी पहले ये प्री सेल के माध्यम से लोगों को बहुत कम प्राइस पर मिलना शुरू हो गया था। इसी तरीके से ईओस, इसी तरीके से फाइल कॉइन, यानी कि काफी बड़े-बड़े crypto कॉइन्स प्री सेल के अंदर आए थे और फिर उसके बाद में एक्सचेंजों पर आए और फिर आज उनकी प्राइस कितनी है वो बताने की जरूरत नहीं है। अब देखो प्री सेल के ऊपर एक बात जरूर से ध्यान रखनी चाहिए कि इनके लिए एक कहावत तो बिल्कुल फिट बैठती है, चले तो चांद तक नहीं तो रात तक। यानी कि 90% या फिर 90% से भी ज्यादा जितने भी टोकन्स या फिर कॉइन्स अभी तक प्री सेल्स के अंदर आए वो डेड रहे या फिर वो कभी एक्सचेंजों पर आ ही ना सके, और सिर्फ 5 से 10% ही ऐसे टोकन्स या फिर कॉइन्स थे जो कि सक्सेसफुल रहे या फिर एक्सचेंजों के ऊपर आए। यानी कि प्री सेल्स के टोकन के ऊपर हमें सिर्फ दाव की तरह ही खेलना चाहिए कि भैया हाँ मैंने थोड़ा सा पैसा डाल दिया, सौ रुपए हजार रुपए चल गए तो ठीक है, नहीं चले तो कोई बात नहीं, और अगर चल गए तो तगड़ा ही गेम हो सकता है। तो ये चीज समझ के हमें प्री सेल्स के बारे में समझना चाहिए। तो प्री सेल्स की हिस्ट्री जो है वो काफी ब्राइट भी रही है और काफी डार्क। और इसी तरीके से आज मैं एक प्री सेल के बारे में बात करूंगा जिसके बारे में शायद आपने काफी बड़े-बड़े यूट्यूबर्स इंडिया के ही नहीं फॉरेन के भी बड़े-बड़े यूट्यूबर्स के द्वारा सुना होगा, जो कि है CloudBTC. CloudBTC बेसिकली ये एक माइनेबल बिटकॉइन प्रोजेक्ट है और इसके बारे में थोड़ा सा आप इनका व्हाइट पेपर पढ़ के देख लेना कि क्या इनका व्हाइट पेपर है, इनका क्या कॉन्सेप्ट है, और बाकी गूगल पे भी सर्च करोगे तो इसके बारे में आपको काफी आर्टिकल्स मिल जाएंगे that what is CloudBTC. तो CloudBTC जो है वो अभी 10 प्री सेल स्टेज के अंदर आया है, यानी कि टोटल ये 10 स्टेजेस में होगा, जिसमें कि अभी जो स्टेज 1 है वो चल रही है। और इस स्टेज 1 के अंदर अगर आप इस टोकन को बाय करोगे तो इसके लिए आपके पास इथीरियम या फिर यूएसडीटी थोड़े बहुत होने चाहिए। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप नाम मात्र जो इसकी मिनिमम प्राइस है, यानी कि मिनिमम आप सिक्स बीएनबी से इसको बाय कर सकते हो, या तो उससे ट्राई करने के लिए कर सकते हो, या फिर अगर आप एक रिस्की गेम नहीं खेलना चाहते हो तो फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हो, वो तो आपकी इच्छा है। रिस्की मैंने इसलिए कहा क्योंकि प्री सेल्स को अपन ऑप्शंस की तरह भी देखते हैं कि अगर चला तो ठीक है, नहीं चला तो भी ठीक है, यानी कि ऑप्शन Trading की तरह ही आप इसको समझ सकते हो प्री सेल्स को। इसके अलावा मिनिमम 20 डॉलर से लेकर इसकी आप प्री सेल में पार्टिसिपेट कर सकते हो और मैक्स टू मैक्स आप पच्चीस हजार डॉलर, ऑब्वियसली कोई पच्चीस हजार डॉलर प्री सेल्स में नहीं डालता, तो मिनिमम ट्राई करने के लिए 10-20 डॉलर से कर सकते हैं लोग। तो यहां पर अभी जो इसकी करंट प्राइस है वो zero point triple zero eight dollar के आसपास चल रही है और ऐसा इनका दावा है कि भाई साहब ये एक्सचेंज लिस्टिंग पर एक डॉलर के तकरीबन जा सकते हैं, तो ये तो बहुत बड़ी बात हो गई। लेकिन प्री सेल्स के बारे में आपको पता ही है कि किस तरीके से काम करती है और यहां पर इनका जो रोड मैप है वो देख सकते हो कि पहले स्टेज वन है, फिर स्टेज टू, फिर स्टेज थ्री और इसी तरीके से इनकी दस स्टेजेस है। अब इनका जो एम है वो बेसिकली इनके प्रोजेक्ट के जो फंडामेंटल्स है उसके ऊपर पूरी तरीके से ध्यान देना। आप एक बार इनका व्हाइट पेपर पढ़ोगे तो चीजें समझ में आ जाएगी और फिर बाकी जो टॉप एक्सचेंजेस है उसके ऊपर जिसमें से जो टारगेटेड एक्सचेंज है वो है या तो बाइनेंस या फिर हुओबी। अब इतनी आसानी से देखो कोई प्रीसेल वाला टोकन इन एक्सचेंज के ऊपर नहीं आता है, ये तो सच्चाई आप समझ ही लो। तो यहाँ पर ये बात हो गई। इसके अलावा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर रिवोल्यूशनरी माइनरी, अब ये इनका कॉन्सेप्ट हो गया, मैं इतना इसके अंदर जाके नहीं बताऊंगा। ये चीजें जो बेसिकली चीजें हैं वो आप पढ़ सकते हो कि भैया एयर ड्रॉप। और हाँ, अभी इनके जो चार सौ पहले प्री सेल वाले बंदे हैं उनको ये दो लाख डॉलर तक का गिव अवे कर रहे हैं। मैं तो देखो सिंपल सी यही बात कहूंगा, प्री सेल्स के अंदर अगर आपको कुछ भी लगाना है या करना है तो इसके लिए आपको या तो रिस्क लेके खेलना है या फिर मेरे अकॉर्डिंग एक मिनिमम अमाउंट अगर आप रिस्क लेने को तैयार हो वो डाल के चले तो चांद तक, नहीं तो रात तक, बस वही वाली चीज है। लेकिन इसके बारे में थोड़ा रिसर्च करोगे तो आप जानोगे कि बहुत सारे रेपुटेड क्रिएटर्स जो कि फॉरेन के हैं, इंडिया के भी है, उन्होंने भी इसके बारे में चीजें कवर करी है और फिर उनको ही देख के मैंने भी ये डिसीजन लिया कि आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता दूं कि ये क्या चल रहा है अभी मार्केट में। तो ये था बेसिकली CloudBTC के बारे में इन्फो। और बाकी देखो प्री सेल की हिस्ट्री जाके और थोड़ा सा पढ़ लेना, और इतना ही है, बाकी तो क्या ही डिस्कस करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।